दोस्तो हमारी आज की कहानी बहुत ही जान्दा गरम और हॉट है जिसे देखके आपका भी टुंटुना जग उठेगा सो मुवी को ध्यान से और समल के देखना लेकिन दोस्तो मैं आपको बता दूँ ये मुवी की स्टोडी थोड़ी वियर्ड है जो हमारी देश के कल्चर के हिसाब से बिल्कुल भी स्टेबल नहीं है दोस्तो हमारी आज की कहानी एक लड़के के बारे में जो होमो सेक्सल होता है लेकिन उसकी मदर उसे सेक्स करना सिखाती है तो अब इंट्रो काफी हुआ चलिए आते हैं वीडियो पर पर दोस्तो वीडियो पर आने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग अपनी वीडियो देखने का रिस्पॉंस जरूर दें वीडियो को लाइक या डिसला लेकिन ग्रूक अपने बेटे टोनी को चाना प्यार नहीं करता वहीं उसकी मा बार्बरा टोनी को काफी प्यार करती है अब ये दौनों लोग एक पार्टी में जाने के लिए रेडियो होती हैं लेकिन अपने बेटे के देखभाल के लिए वो मीड को घर पर ही रोक के जाती अब पार्टी में आने के बाद यहां के सारे आदमी बार्बरा को यह देखते हैं क्योंकि बार्बरा सच मुझ काफी होड और सेक्सी लग रही थी फिर फानली बार्बरा एक टीबल पे बैट जाती है और अपने दोस्तों के साथ डिनर किरती है जहां बार्बरा अपनी एक फ्रेंड समोन से पूछती है क्या वो 10 मिलियन डॉलर के लिए किसी इंसान का मीट खा सकती है पर समोन मना कर देती है फिर बाद में बार्बरा अपने husband group से पूछती है क्या वो 10 million dollar के बदले सुमों के साथ सो सकता है लेकिन group बारबरा के इस question का कोई answer नहीं देता इवन उसे बहुत गुसा आता है अब दुवारा से बारबरा group से पूछती है क्या वो party के बाद मुझे किसी आदमी के साथ भेज सकता है और टॉनी को देखने के लिए जुकती है पर group उसे पीचे से काफी अजीब निजरों से देख रहा था अब हमें कई साल बात की कहाने दिखाई जाती है जहां टॉनी काफी बड़ा हो गया है और वो अपनी मौम के साथ ही रहता है क्योंकि उसके डैड ग्रूग अकसर बिजनस के लिए बाहर ही रहती है फिर एक दिन बारवरा और टॉनी बाहर गुमने जाते है जहां बारवरा टॉनी से पूछती है बेटे तो मुझसे कितना प्यार करते हो तो टॉनी बोलता है मा आपसे मैं दुनिया में सबसे जाना प्यार करता हूँ आपके लिए कुछ भी कर सकता हूँ तो बारवरा बोलते है क्या सच मुछ तो मेरे लिए कुछ भी कर सकते हो और ये आप लोगों को एक फ्रेंच बुक पढ़के दिखाएगा लेकिन टॉनी फ्रेंच बुक को बहुती कमियानी अच्छे से नहीं पढ़ पाता तो एक गैस टॉनी का काफी मजाग उडाता है और बोलता है तुम बोल रही थी कि इसको काफी अच्छी फ्रेंच चाहती है इसने तो एक वर्ड भी नहीं पढ़ पाया अपने बेटे का मजाग उडाने पर बार बरा उन गैट से काफी गुस्सा हो जाती है और उने चिलाते हुए गड़ से बहार नेकाल देती है अब ग्रूग भी बार बरा से गुस्सा होकर रात में एक होटल में जाकर रुकता है लेकिन रात में बार बरा ग्रूग को मनाने क जाती है लेकिन वो मनाने की बज़े उसके साथ वहीं डुप्चुक डुप्चुक करने लगती है यानि आप समझ गए वो क्या करने लगती है फिर अगली सुबह ये दोनों लोग घर आते हैं तो देखते हैं कि टॉनी की विष्टर में कोई और लड़का सो रहा है और टॉनी बातरूम में नार आ है लेकिन ये इस देख गुरूप को काफ़ गुसा आता है और यहां हमें पता चलता है कि हमारे टॉनी भाई थोड़े से बीच के आदमी है थोड़े का मदब पूरे ही बीच के हैं फिर हम कुछ सालों बात के सीन देखते हैं जहां टॉनी अब बड़ा हो चुका है मैं चिरू चुका है जो अपने दोस जैस के साथ एक बीच पर सुटा बार याने इंजोई कर रहा है और लड़कों को ताड रहा है फिर अगले दिन टॉनी को उसे बीच पे ब्लैंका नाम क से काफी खुश होती है वा बेटा वा मौच कर दी अब नेक्ट टॉनी की पैरेंट्स ब्लैंका से मिलते हैं और उसे लेके पार्टी करने के लिए एक बार में जाती है लेकिन पार्टे में ग्रूप ब्लैंका पर डोरे डालता है यानि अपने बेटी की गल्फरेंट पर डो वहाँ वो ग्रूप को ब्लैंका के साथ देखती है तब बार बारा समझ जाती है कि ग्रूप और ब्लैंका का चक्कर चल रहा है और ये गरम सिंदे के वो गुस्से से वहाँ से निकल जाती है और गुस्से के वज़े से वो एक टैक्सी ड्राइवर के साथ अपनी गुल्लक क तोनी को ग्रूग की सच्चा ही बता देती है कि ग्रूग और तुमारी गल्फ्रेंड ब्लांका का नैन मटकका चल रहा है फिर कुछ दुनों बाद अकेला होनी के वज़े से बार बरा भी एक फ्रेंड बना लीती है जिसका नाम सैम होता है और वो उसी के साथ रहती थी और सैम भी उसका काफी अच्छे से ख्याल रखता था बल्लब उसकी सारी जरूरते पूरी करता था जो ग्रूग पूरा नहीं कर पाता था समझे रहो ना फिर नेक्ट टॉनी भाई सैम से बात करते हुए देखे जाते हैं यहां टॉनी को पता चलता है कि सैम भी टॉनी का इस जुड़वाई है यानि वह भी एक होमोसेक्सवल है समझे रहो ना मतलब बीज का थोड़ा सा यहां वा हो सकता है लेकिन बीज का कनफरम है फिर नेक्ट टॉनी जब वो नहांके आता है तो इसलिए वो एक लेटर लेके ग्रूक के गढ़ जाता और वो उस लेटर को बाहर मिट्टे में चिपाने लगता है लेकिन बिलेंक का उसे ऐसा करते हुँग देख लेती है और वो बाहर आती है, पर टॉनी लेटर को को जोइन करता है और और ये तीनों लोग त्री सम खेलते हैं फिर कुछ दुनों बाद सैम भाई को टॉनी और बारवरा को छोड़के दूसरे सहर जाना पड़ता है और भाई इन्हें बाई बोलके चले भी जाते हैं पर काफी दिन बीथने के बाद बारवरा अकेले होने के व और वो बिल्कुल भी ठीक आदमी नहीं है तो तुम लोगों को उनसे दूरी रहना चाहिए फिर कुछ दुनों बाद हम बारवरा और टॉनी को एक फ्यूनल में देखते हैं जहां ग्रूग और बलैंका भी आये होते हैं लेकिन ग्रूग अपने बेटे टॉनी और बारवरा से बिल्कुल भी बात नहीं करता और अब कुछ महीनों बाद बारवरा और टॉनी लेंडन सिफ्ट हो जाते हैं जहां बारवरा और टॉनी नाय नय दूर्स बना लेते हैं फिर कुछ दूनों बाद बारवरा अपनी एक फ्रेंड के साथ मिलने जाती है और घर आके टॉनी ब बारवरा को बताता कि मेरा भी एक गे फ्रेंड बन गया है और ये सुनके बारवरा को अच्छा नहीं लगता कि उसका बेटा एक गे है तो इसलिए वो उसकी इस आदत को चुड़ाने के लिए उससे सेडियूश करने के कोसिस करती है और सेडियूश करते हुए ये दोनों चाकू से अपनी मोम को मार देती है और मारने के बाद वो पुलिस को कॉल भी करता है और पुलिस के आने तक वो नूडल से वोक्स लेके अपनी मदर की डैड बोडी के पास ही बैटके खाता है और जब पुलिस वाले वहां आते हैं तो देखते हैं कि ये डेफिनिटली हो चुका है और इसलिए पुलिस वाले उसे मैंटल होस्पिटल बेज देते हैं लेकिन कुछ दूनों बाद हमें पता चलता है कि वहां टॉनी ने सुषाइट कर लिया है और इस तरह इस मूवी का